मैं देख रहा हूँ कि मेरे कई बच्चे मुश्किल दिनों से गुजर रहे हैं, दुख और निराशा में हैं, पीड़ा सह रहे हैं। मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ कि ये कठिन दिन भी गुजर जाएंगे, सब्र करना सीखो। मैं साया बनकर तुम्हारे साथ चल रहा हूँ, बस तुम साईं राम जपते रहो, हर दुविधा टल जाएगी, मुश्किल से मुश्किल घड़ी आसान नजर आएगी। मैं केवल तुम्हारी सच्ची भक्ति भाव का भूखा हूँ, मुझे तुमसे कुछ भी नहीं चाहिए। शुद्ध सच्ची भक्ति मार्ग से तुम कभी भटकना मत, क्योंकि यहाँ कई पखंडी दुकान लगाए बैठे हैं। तुम अपने दुखों से घबराए, तुमने मुझ पर विश्वास छोड़ा, वो तुम्हें अपने जाल में फंसा लेंगे। ऐसे नकली लोग इस इंतजार में हैं कि कब उनके पास लोग आएं और वो उनके पैसे ही लूटें। तुम्हें कुछ भी नहीं मिलने वाला, तुम अपना पैसा बर्बाद कर लोगे। तुम उनके बताए उपायों में मत फंसना। मुझे कोई उपायों की आवश्यकता नहीं, मैं तो केवल सच्ची भक्ति, तुम्हारी श्रद्धा और सबूरी चाहता हूँ। जिसका मुझ पर अटूट विश्वास है ना, वो ऐसे लोगों के बहकावे में नहीं आते। मेरे सच्चे भक्त केवल मेरे आगे रोते हैं और अपने मन की बात केवल मेरे सामने कहते हैं। उन्हें ऐसे पखंडियों की आवश्यकता नहीं होती। इन लोगों के परिणाम बहुत बुरे निकलेंगे, क्योंकि जिनकी जैसी करनी वैसी भरनी। तुम बस अपने राह से मत भटको, मुझे तुम्हारी चिंता है। तुम सचेत रहो, सच्ची भक्ति करो, तुम्हारा कल्याण निश्चित है। उन लोगों के बताए टटोके अजमाओगे तो तुम्हें कोई सफलता प्राप्त नहीं होगी, भटकते रहोगे। मेरे बच्चों, जो ये दुख है ना, ईश्वर के द्वारा ही दिए जाते हैं। ये तुम्हारे कर्मों की सफाई होती है और ईश्वर ही तुम्हारे दुखों को दूर करता है। ईश्वर के अलावा तुम्हारे दुखों को कोई दूर नहीं करेगा। मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं तुम्हें भवसागर से पार करवाऊंगा। इसलिए मुझ पर विश्वास बनाए रखो और मेरे मार्ग पर चलते रहो।